आयोध्य में पुलिस ने एंकाउंटर के बाद रेप के आरोपी को गिरफतार कर लिया है पुलिस ने केस दर्चोने के कुछी घंटे में आरोपी सलमान को गिरफतार कर लिया है वो पुलिस टीम पर पायर कर भागने की कोशिश कर रहा था थाना महराज गंज के ही एमी आलाप रोड पर तारापुर गाउं के पास ये एंकाउंटर हुआ बदमाश सल्मान ने चार साल की मासूम के साथ रेप करने का आरोप उस पर लगा है और अगली खबर आगरास्ते जहां पर एक परिवार फूड पॉइसनिंग का शिकार हो गया परिवार के आठ लोग बिमार हो गये और सभी को अस्पिताल में भरती कराया गया तीन सदस्यों की हालत गंभीर बताई जा रही है कुट्टो के आठे का खाना खाने से तबियत खराब हुई थी मामला थाना ट्रांस यमुना क्षेत्र का बताया गया बांदा की किरवा थानक शित्र में एक ओटो और बाइक की आमने सामने जूरधा टकर हो गई हाथसे में बाइक सवार दो लोगों की मौत हो गई सूचना मिलते ही स्थानी पुलिस मौके पर पहुँची और शवो को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए भीजवाया गया गटना खुरहंड गाउं के पास की बताय गई बांदाबी जनमाश्टमी के दिन तराब में ना आने गई 16 साल की नवालिक गहरे पानी में जाने से डूब गई स्थानी लोगों ने नवालिक को निकाल कर अस्पताल में पहुँचाया जहाँ पर डॉक्टर ने उसे मृते खोशित कर दिया मामला हमीर पुरजिले के मटॉंध थाना शित्र का है मुरादाबाद में रिटार बैंक मैनेजर की हाथ्या का खुलासा कुआ है बैंक कर्मी एक महिला साही तीन आरोपी के रफ्तार कर चुका है बैंक कर्मी ने एक महिला से मृतक को हनी ट्रैप कराया था दरसल मृतक बैंक से रिटार होने के बाद भी नोर के मामले में दखल देता था जिसके बाद आरोपी बैंक कर्मी ने उसे साजिश में फसाया महिला के जर्ये हानी ट्रैप किया गया और फिर गला दबा कर हत्या कर दी गई पुरे मामला का खुलासा करते खुए पुलिस ने बैंक कर्मी और हानी ट्रैप करने वाली महिला समय तीन को जेल फेसिया है पुलिस ने करीब 800 CCTV कैमरे खंगाले के बाद इस मामले का खुलासा किया है इस दोरान मुरादाबाद जन्पद के करीब हमने 700 से 800 CCTV कैमरे खंगाले उसमें हमें एक वाइट कलर की गाड़ी हमें दिखाई दी और जो मरतक था मरतक भी की बाइक दिखाई दी और बाइक में जहां जाकर रुकती है गाड़ी भी उससे पहले रुकती है तो हमें उस गाड़ी पे शक हुआ गाड़ी का हमने नमबर निकलवाया वो हमने CCTV और जुज ने भी यहाँ पर टोलना के हैं उनके कैमरे उसे हमने मदद लेकर गाड़ी का नमबर हमने ट्रेस किया गाड़ी के नमबर ट्रेस करते हुए हम अभियुक तक पहुँचे शौमलीबीक महिला की हत्या का संसनी खेज खुलासा हुआ है पुलिस ने एक युवक और युवति को गिरफ्तार कर लिया है पुलिस ने बताया कि दोनों आरोपी प्रेमी प्रेमी का हैं पुलिस के मताबिक आरोपी युवक युवति को पसंद करता था जोर जबर्दस्ति के दौरान ही आरोपी ने युव्ति की हत्या की थी आपको बिता दे दोनों आरोपी मृतक महिला के गाओं के ही रहने वाले के जिनोंने चार दिन पहले महिला की हत्या की थी हत्या के बाद मृतक के परिवार ने अग्यात लोगों के खिलाफ मुकदमा दर् महिला की गला घोट करके हत्या की गई थी इस के अनावरण हेट एडिशनल एसपी सामली के परविक्षन हुआ सीयो थाना भौन के नित्रत में टीम का गठन किया गया था उन सभी टीमों ने कारे करते हुए दो अभ्यूक्तों को गिरपतार किया है जिसमें अभ्यूक्तों में देगा साच हरा कि सोशल मीडिया में वीडियो लगातार वायरेल हो रहा है दावा किया जारा था कि गाजियाबाद की एक पॉश सोसाइटी के फ्लाट में मदर्सा चलाय जा रहा था फ्लाट में मदर्से का सच आखिर क्या है आपको दिखाते हैं रिपोर्त में काजियाबाद की एक पॉश सोसाइटी में एक वीडियो वाइरल हो रहा है आरोप लगाए जा रही है कि यहां की एक सोसाइटी में एक फ्लैट को मदर्सा बनाने की कोशिश हो रही है देखिये इस वीडियो में कुछ बच्चे पढ़ते दिखाई दे रही है दरसल मामला चित्रावन सोसाइटी का है यहां के गार्ड ने लिखित तहरीर दी थी कि कुछ लोगों ने उसके साथ मार पीट की थी और एक वीडियो सोशल मीडिया में वारिस हुआ है जिसके बाद पुलिस जाच के लिए पहुँची जाच में एक महिला कुछ बच्चों को पढ़ाते मिली है ऐसा बताया जा रहा है कि महिला की बेटी बिमार है जिसे ठीक करने के लिए वो पार्ट करा रही है इसी दौरान कुरान पार्ट में आये लोगों से जब गाड ने पुश्टाच की तो उसके साथ मारपीट की गई जिसको लेकर केस दर्ज हुआ है आरोपियों के खिलाफ कारेवाई में पुलिस जुट गई है जब ये कुरान का पार्ट करके लोग जाने लगे तो गेट पर मौजूद कुछ लोगों के द्वारा उनके साथ रोख करके पूर्चाच की गई थी जिसके बाद इनके द्वारा उनके साथ मारपीट की घटना कारीती गई थी इस संबन में थाने पे तहरीर राप्ति हो गई है उचित धराओं में मुकदमा पंजगित कराया जा रहा है और अगरी मैधानी करवाई की जा रही है वीडियो चर्चा का मुद्दा बना हुआ है फिल्हाल जांच में मदर्सा चलाने जैसी कोई बात सामने नहीं आई है लेकिन वीडियो वाइरल है और चर्चा का मुद्दा बना हुआ है ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज एटी बरेली में मिठाई की फैक्टरी पर सदर और फूड विभाग ने चापे मारी की है वहां से बरामित हुई खराब मिठाई को नश्ट कराया गया ततकाल फैक्टरी को सील किया गया फैक्टरी माली के खिलाफ फायार के निर्देश दिए गए भोजी पुड़ा थाना इक्षेतर के पीपल स्थाना चौधरी इलाके में ये कारबाई की गई है